तुम्हें समझाना या भैंस के सामने बीन बजाना ये बात आपने कई बार सुना है पर आज हम सिखेंगे भैंस के सामने बीन बजाने से क्या होगा यह तो नराज हो गया वाई चलिए अब दूसरा बैंस ढूलता है दोस्तों बीन का नाम सुनते ही बैंस दोड़ने लगा है पता नहीं बजाने पर क्या होगा तो फाइनली हमने बैंस को पकड़ लिया अब सबसे पहले बैंस को हम रसी से बांद लेंगे चलिए अब बीन बज कर दिया आखिर भैस को सामने बीन बजाने से कुछ नहीं होता है